हाई हवी सी टीम भाई कैसे आप आई होप आप ठीक होंगे भाई ये वीडियो है गैस रिकवरी की रिफ्रिजरेंट रिकवरी हम जो चिलर से कैसे करते हैं तो ये एक भाई का जो है बहुत पहले का कोश्चन था तो उसके लिए यार मैं ढून रहा था कि हाँ ये जो मेरे पा तो भाई उनके लिए इस्पेशल है तो आप ये वीडियो भाई देख ले ना तो बात ही है कि आपने कहा था कि गैस रिकवरी हम जो कैसे करते हैं तो पहली चीज हम गैस रिकवरी क्यों करेंगे ठीक है गैस निकालने से पहले हमें ये होना चाहिए कि हम क्यों निकालेंगे तो इसके लिए हमेशा यह होता है कि हमारा चिलर जो है या तो लो रेफ्रेजरेंग के साथ यह जो ट्रीप हो रहा है यानि लो रेफ्रेजरेंग के साथ होगा ट्रीप तो यानि गैस हमारी कम है ठीक है जो भी इसके जो सर्विस वाल है, यहाँ से गैस हमारी निकल रही है, ठीक? अब जीस यहाँ है यहाँ है, यहाँ लगें, तो जो भी इसके यह मलब सर्विस वाल है, वहाँ से अगर मान की सिरू, आपको अगर दिख रहाएnd लीके स्टेज है, तो आपको नहीं पता चलेगा उसके लिए आपको क्या करना रहता अभी यहाँ पे आप जैसे चेक करेंगे यहाँ पे standing pressure आपको पताएगा चाहे आप condition में चेक करेंगे चाहे आप वो जो है आप operator यारी चिलर में चेक करेंगे तो अभी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं standing यानि हमारा यह system stop condition में तब भी यह pressure आपका slow करेगा तो इसका pressure off condition में 60 से यह 70 के बीच में होता है लेकिन अभी जो है ना ठंडी का time आ रहा है तो ठंडी का time भी pressure slow हो जाता है यानि धीरे हो जाता है कम हो जाता है तो उसकी कोई दिक्कत नहीं लेकिन अगर यह यह जब running पर चलता है running पर चलते एक time तो हमारा यह pressure जो 38 जो हमारा normal चलता है अगर हमारा ambient level सही है तो normal pressure जो रहता है 38 से लेकि 36 से start होता है according मैंने क्या का load के इसाफ़ load कम रहेगा तो pressure भी आपका down रहेगा लेकिन एक जो standard है उसका वो 37 या 38 से लेकि वो 50 तक भी जाएगा लेकिन जो normal है वो हमारा 38 40 पे वो रुका रहता है ठीक है अब लेकिन जब वो 38 से नीचे आएगा PSI जब हमारा यह system चलता रहेगा अब वो नीचे आएगा तो यह system trip होगा किसके साथ एक alarm आएगा low represent flow यानी ठीक है यानी गैस का flow कम हो रहा है गैस का pressure कम हो रहा है ठीक है तो तब हम इसको जो है इसको देखेंगे हमारा system यह जो बार बार trip हो रहा है ठीक है तब हम इसको चेक कराएंगे भाई क्या है क्या नहीं है अजिकतर होता क्या है आपको जो भी ऑपरेटर रहता है उसको यही चीज़ नोटिस करनी पड़ती है हाँ बलग किस अलाम से यह सिस्टम ट्रिप हो रहा है फिर अपने सीनियर को बताता है कि यह फॉल्ट आ रहा है यह फॉल्ट आने के बाद वो अपने जो भी उनके वैंडर रहते हैं अभी जैसे यह यॉर्क का चिलर है तो यॉर्क के बंदे आएंगे या फिर यॉर्क वाली किसी और को हायर करते हैं जो भी एमसी लिये रहते हैं वो आएंगे वो चेक करते हैं तो फिर उसके बाद हम जब हमारा गैस का प्रेशर कम हो जादा है तब हम गैस निकाल यहां पर चार्जिंग लाइन लग जाएगी और यह देख रहे हैं यह जब गैस निकलेगी तो हमेशा याद रखना प्राइमरी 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 प् चलिए यार वो मिल नहीं पाया सिस्टम फिर भी मैं आपको यहां पर बता देता हूँ देखिए जो मैंने डाइग्राम बनाया है आपको कोशित करता हूँ यार समझ में आ जाए देखिए जैसे हम क्या करेंगे जो हमने वाल दिखाया यह वाल था ठीक है हमने जो अभी आपको वाल दिखाया यह वाल था ठीक है यह वाल था यह इसका डेट कैप है यह चिलर है हमारा यह कंडेंसर है यह हमारा उपर वाला कंप्रेसर है यह हमारा SP SP यानि सेकंडरी पंप यह हमारा PP यानि प्रैमिरी पंप यह हमारा एच्चू ठीक है और यह हमारा ह एक जिस से कहते हैं तराजू तो तराजू यानि वह जो है वेट मसीन यहां पर रखिजा जाएगी इस aç के लिध नर को एक चीज दिखा देता हूँ कि कि हमारे ये system में कितनी gas पड़ी हुई है, देखिए यहाँ पे, आप यहाँ पे यह चीज गौर करना, यह हमारे पास R134 gas है, और यह हमारी capacity यह जो आप देखने हैं, यह 650 TR का चिलर है, ठीक है, 650 TR इसकी capacity, अब हम आपको यहाँ पे दिखा देंगे हमारी gas कितनी पड़ी हो रहा है, ठीक है, पहुझ गये हम, तो आप यहाँ पे सो करवा देखिए, यहाँ पे reference rent लिखा हुए, reference rent R134 इसके अंदर charge की गई है, चार्ज यहाँ पे देखने है, 621 किलो ग्राम देख रहे हैं यह यह 621 किलो ग्राम यह गैस इसके अंदर charge की गई है, आराउंड अगर हम बात करें तो कितना हो गया छे कुंटल क्या बोलते हैं उसको 100 kg को एक कुंटल ना तो यह छे कुंटल यानि 621 kg इसके अंदर गैस पड़ी हुए तो इसके लिए हम जो तराजू भी रखते हैं और अपने लाइन गेज जो हमारा रिकावरी पंप पे जो है वो लगे रहते है प्रेशर गेज जो भी कंपाउंड गेज लगते हैं तो वो लगे रहते हैं वो हमारे प्रेशर के साथ साथ बताते रहे हैं हां मलब कितनी गैस इसके अंदर जा रही है ठीक है फिर हम यह जो बाटले के यानि जो हमारा सिलेंडर रहता है सिलेंडर हमारा 150 वो जो है वेट कर तो हम बात करते हैं यहां पर ठीक है तो हम क्या करेंगे देखे पहली ची तो हम यहां से एक लाइन लेंगे यानी चारजिंग लाइन के मान के चलो पोस्करो हमने इस से connect कर दिया ठीक है और ये gas हमारी इधर से आएगी ठीक है ये हमारी gas आएगी और दूसरी तरफ से मान के चलो बस एक तरह से आप समझ लीजे कि recovery pump से कहा जाएगी gas ठीक है ये gas जाएगी हमारे cylinder में ठीक है ये पकड़ लीजे हम cylinder में दे रहें तो यहाँ प हम gas डालेंगे तब हमारा compressor चलेगा लेकिन अगर gas recovery की बात की जाए तो gas recovery में केवल आपको pump चलाना है केवल pump केवल secondary pump वहाँ पे आपको condenser pump चलानी की ज़रूत नहीं है ठीक है वो उसकी अलग line होती है तो हम यहाँ की बात करें तो जब हम यहाँ से wall खोलेंगे ये line आएग करना जब cylinder के अंदर आएगी न तो gas का क्या होता है R134 का जो है जैसे हमारे पास है R134 इसका boiling point minus 26 degree Celsius है अब बोलिए यार minus 26 degree Celsius है और हमारे यहाँ का temperature कितना है मान किसे लिए अभी इतने समय ठंडी है फिर भी 25 degree Celsius है ठीक है 25 degree Celsius में और कहा minus 26 degree तो खट से क्या होगा वो खट स बॉइल हो जाएगी बॉइल यह मतलब होता है कि उबलना अब उबलने लगेगी तो हमारा cylinder जो रहेगा ना हमारा cylinder जो गरम हो जाएगा जिसकी वज़े से पूरी गैस नहीं आ पाएगी तो आपने शायद अगर काफी लोग होंगे जो मलब देखे होंगे जब गैस किसी में आइड होती है ना तो वहाँ पर जो है उसके सामने जो बर्फ लगाई जाती बर्फ thrown या फिर ठंडा पानी समझत गे तो इस सिलेंडर को जो है या थो हम ठंडी बालती के अंदर डुबो डेंगे या इसके ंओड थंडा पानी भिगोईंगे या फिर बर्फ लगाएंगे ताकि इसके अंदर जो gas पढ़ रही है वो ज़्यादा गरम न हो वो liquid condition में रहे अगर वेपर बनेगी तो गरम हो जाएगी यार तो इसके लिए इसके इरिद गिरिद पानी डाला जाता है इस cylinder को पर ताकि पूरी gas जो है liquid form में अंदर ही रह जाए वेपर न बने ठीक है यह ची अगर आपके 600 kg हमने क्या बता है 600 kg हमारे पास जो gas है जो भी पूरी gas आ जाएगी तो हमारा यहां पर क्या होगा यहां पर प्रेशर सो कर देगा हाँ यहां पर यहां पर आपको खुदी नालेशा हो जाएगा कि अगर आपने चार बाट ले यानि चार सिलिंडर 100 kg की निकाल या 500 kg gas निकाली जो भी आप अकोर्डिंग लगा लीजिए तो यह है कि बस यह याद रहे कि निकालते समय आपको secondary pump और primary pump और करेकर रखने ताकि आपकी gas यहां पर इस पानी को ना जमाए और यहां पर वही ठंडा पानी आपको सिलेंडर पर लगाना है कि यह सिलेंडर यान पानी का यूज किया जाता है ठीक है बस वो निकलने के बाद क्या होता है गैस को निकाल दी जाती फिर उसके बाद find out leakage होता है यानि इसके अंदर जब गैस हमारी निकाल दी जाएगी पूरी 400 kg 500 kg जो भी पड़ी थी वो आ जाएगी पूरी पूरी recovery pump से तो इसको hold कर दिया जाएगा गैस को साइड में लगा दी जाएगी हाँ वाई साल इधार आजा और फिर इसको क्या किया जा इसके अंदर जो nitrogen pressure add किया जाता है गैस डालने के टाइम तो गैस डालने का process मैं आपको बता दूँगा simple सा funda है कि उसके अंदर nitrogen add की जाती है nitrogen के बाद उसको एक दिन के लिए 24 घंडे के लिए hold किया जाता है तो ये था recovery के लिए ठीक है तो I hope आप समझ गे होंगे कैसे जो recovery होता है इसका simple सा है वहाँ पे वो देख रहे हैं वो line है वहाँ पे लगाई एक line recovery pump में डाल दी recovery pump से direct cylinder में cylinder के नीचे याद रखना weight machine होती है होना भी वहाँ पे जरूरी है और उस cylinder को पर हम क्या करेंगे इसी चिल्ड वाटर का ठंडा फानी ले लेंगे उसी को पसे cylinder को पर फेकते रहेंगे ताकि हो gas हमारी गरम ना हो okay thank you भाई कोई भी doubt हो मैंने उस पे अभी Instagram ID और Facebook ID डाल दी भाई कोई भी question हो आप वहाँ पर पूछ सकते हैं कोई यहाँ पर यार टाइम नहीं मिल पा रहा मेरा भाई okay thank you